दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। Super shams फैक्ट्री लैब में खुश आमदीद। दोस्तों आज टॉपिक है हमारा gulaber salt, सोडियम सल्फेट। हम gulaber salt washing powder भी इस्तेमाल करते हैं, सस्ता है। पहले तो पैंतीस सौ रुपया किलो था, अब शायद साठ रुपया हो गया है, ठीक है ना दोस्तों। ये वीक बेस है, ठीक है, ये वीक बेस है और एज अ फिलर के तौर पे हम इस्तेमाल करते हैं, ख़ास करके जिसमें गोल्डन ब्रांड है। महंगाई का दौर था जनाब अली, केमिकल जो पाँच सौ रुपया एस एल एस पाउडर था वो एक हज़ार पर किलो मिल रहा है, ठीक है। जो सल्फिनिक एसिड दो सौ अस्सी रुपया था, शायद तीन सौ चार सौ तक जाके पहुंचा हुआ है। तो मैंने क्या किया, gulaber salt जो मैं अट्ठारह परसेंट डालता था वो पच्चीस परसेंट किया अपने गोल्डन ब्रांड की रेसिपी में। Super Shams washing powder golden brand की रेसिपी में मैंने पच्चीस परसेंट उसको बढ़ाया, इंक्रीज किया। क्यों किया दोस्तों? इसलिए किया कि जो है gulaber salt washing powder में वाइटनेस लेके आता है, ड्राइनेस लेके आता है, और जो और जो हीट पैदा होती है ना, ख़ास करके इसमें एसिड और बेस की रिएक्शन को जैसे उसको कूल करता है, उसको ठंडा करता है। कैसे करता है? वीक बेस है। सल्फिनिक एसिड जब पानी में जाएगा, कोई भी केमिकल पानी में जाएगा कि तो अल्लाह मियाँ ने पानी में ताकत रखी है, उसके मालिक्यूल्स को तोड़ देता है, उसके बॉन्ड्स को तोड़ देता है, उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स को तोड़ देता है, ठीक है। जब तोड़ता है सल्फिनिक एसिड का एच प्लस है ना, वो देता है gulaber salt को, क्योंकि एच प्लस देना ही बेस को है। जब हंड्रेड परसेंट बेस को एच प्लस मिल जाएगा तब जनाब अली एच माइनस रिलीज करेगा बेस को, पहले एक्सेप्ट करेगा एच पे, क्योंकि हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, एक ही प्रोटॉन है। एच प्लस प्रोटॉन भाई एक्सेप्ट करोगे मुझे, मुझे शेयर करोगे, मुझे बैठने दोगे अपने ना कुर्सी पे, तो मेरे पास जो एच माइनस है फिर वो भी दे दूंगा, उसके लिए भी कुर्सी चाहिए।
समझ बात आई? असल चीज़ ये है, जब हम फील्ड में गए तो देखा कि ये जो है ये गीलापन पैदा नहीं करता, ये ड्राइव करता है। ये जब washing powder हमारा घूम रहा होता है, जब हम तैयार करते हैं या वॉशिंग मशीन में घूम रहा है होता है, तो वो रुकावट पैदा नहीं करता, नमक रुकावट पैदा करता है। इसकी मालिक्यूल जिंदा है। आइए छोटा सा एक समरी बनाइए, उसको पढ़ते हैं। Gulaber salt 35% हम इस्तेमाल कर सकते हैं, 35% तक भी। समझ में आई? अगर 50% या 50% के करीब, फर्ज करो 40% के करीब या 50% के करीब सोडा ऐश है, तो 35% तक भी gulaber salt इस्तेमाल कर सकते हो सस्ते वाले में, वो अच्छे वाले पाउडर में 25% तक, ठीक है। एज ए फिलर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, मगर जब हम 2 साल में देखा यार ये ड्राइनेस में भी काम आता है, कूलिंग में भी काम आता है, और ये जब हम washing powder धोते हैं उसमें रुकावट भी नहीं बनता, ठीक है जनाब। Powder other chemicals flow freely, दूसरे केमिकल के साथ आराम से घूमता है, रिएक्ट करता है, ठीक है। और ये जल्दी एडजस्ट हो जाता है एक्टिव मैटर के साथ, सल्फोनिक एसिड के साथ, क्योंकि सल्फोनिक एसिड अपना एच प्लस इसको दे देगा, ठीक है। Reduce cost of washing powder, वो तो पहले बता दिया, सस्ता करने के लिए हम महंगे वाले washing powder में ये डालते हैं, ठीक है। Salt does not make ions in water, नमक पानी में ओइंस पैदा नहीं करता। नमक जैसे ही पानी में जाएगा तो उसके मालिक्यूल को पानी पकड़ के नीचे बैठ जाएगा। साल्ट जब घूमेगा तो मुर्दा की हालत में उसके शेल कंप्लीट होगा, ऐसे ही घूमेगा और रुकावट बनेगा, ठीक है। ये वीक बेस है, ठीक है जनाब। एक्सेप्ट कबूल करता है सारे जो इतने एच प्लस सल्फोनिक एसिड देगा खुशी खुशी, उसके लिए ग्राउंड मुहैया करता है, उसके लिए अपने दिल के दरवाजे खोल देता है, उसके लिए रुकावट नहीं बनता, उनके साथ घूमता है, दोस्ती करता है। हम इश्क में ना मार देते हैं अपनी महबूबा के लिए ना एक दूसरे को, एक दूसरे को ये मारते नहीं है। अगर पकड़ के इसकी महबूबा को कोई दूसरा शेल वाला लेके गया, इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूँ, तो ये खुशी खुशी उसको भी दे देता है।
Gulaber salt है क्या? ठीक है ना, ये है हाइड्रेट सोडियम सल्फेट। और आम जो नमक है वो है क्या भाई? वो है सोडियम क्लोराइड। क्लोराइड को एक ओएंस चाहिए, एक ओएंस चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए जो पानी में ओएंस कहलाते हैं, तो ये इसका शेल कंप्लीट हो जाएगा, ये बैठ जाएगा। इसके पास एक्स्ट्रा था एक ओएंस, शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन था, जैसे ही इसने उसको दे दिया इसका शेल का वजूद खत्म हो जाएगा, ये भी पानी में बैठ जाएगा। ये पानी में बैठेगा नहीं, ये एक्टिव रहेगा। ठीक है, gulaber salt कूल करता है एसिड बेस के रिएक्शन को, तो gulaber salt बेहतरीन है। किसी दोस्त ने रात सवाल पूछा कि जनाब ये जो gulaber salt और आपने जो एक्टिव नमक बनाया उसमें फ़र्क क्या है? देखो भाई, मेरा जो एक्टिव साल्ट है ना वो एक केमिकल है, ठीक है, वो केमिकल एक्टिव करेगा जो इनके पास जो एक्टिव मैटर हमने डाले, जो सल्फिनिक एसिड है या शैम्पू है या सोडा एश से उसको एक्टिव करेगा। ज़्यादा डालेंगे तो माल गीला हो जाएगा। मुझे तो शक है अभी मेरे ड्रम नहीं चले, फैक्ट्री जैसे चलेगी तो वो दोस्तों से वायदा किया है और मेरी भी ज़रूरत है, तो वो ट्रायल करेंगे। मुझे शक है तो वो माल को गीला करेगा, माल को गिदला करेगा, मगर gulaber salt न गीला करेगा न गिदला करेगा। वाइटनेस में भी काम आता है, ड्राइनेस में भी काम आता है, कूल भी करता है। सब जब जहाँ दो बबर शेर लड़ते हैं ना समंदर में, पानी में, खुश्की में, तो कुछ फिर आगे पीछे उनके सिपाही, उनके मददगार, उनके इक्विपमेंट सारे पड़े होते हैं, कोई उनको ठंडा करता है, कोई इसको रिपेयर करता है। तो ये सारे सिस्टम को, सारे ग्राउंड को ठंडा करता है gulaber salt. समझ में बात आई? ये है gulaber salt के फंक्शन। उम्मीद तो आप gulaber salt के फंक्शन समझ चुके होंगे। खुदा हाफिज़।